ऐतिहासिक, शैक्षणिक, साहित्य व संस्कृतीची जोड म्हणजे smart Punekar news.
Dear friends pregnancy में ब्लड प्रेशर का मेजरमेंट ये एक बहुत इंपॉर्टेंट चेकअप होता है। जब भी भी आप प्रेग्नेंट हैं और आप अपने एंटीनेटल विजिट के लिए अपने गायनिकोलॉजिस्ट के पास जाते हैं तो आपने देखा होगा कि डॉक्टर आपका वेट लेते हैं और ब्लड प्रेशर चेक करते हैं। सामान्यतः ब्लड प्रेशर 120 से 80 यानी कि ऊपर वाला 120 और नीचे वाला 80 ये एक सामान्य ब्लड प्रेशर होता है। लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर 140 90 से ऊपर जा रहा है या इतना है तो इसका मतलब है कि आपको एक कंटिन्यूअस निरंतर ब्लड प्रेशर चेक करने की जरूरत है। ब्लड प्रेशर का प्रेगनेंसी में बढ़ जाना और प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन या फिर जेस्टेशनल हाइपरटेंशन क्या होता है? सामान्यतः जब लड़कियां कंसीव करती हैं, हम उनका ब्लड प्रेशर चेक करते हैं और उनको बताते हैं नॉर्मल है, या फिर आपका ब्लड प्रेशर पहले तो बिल्कुल नॉर्मल था, लेकिन जैसे ही प्रेगनेंसी के 20 वीक्स कंप्लीट होते हैं, सेकेंड ट्राइमेस्टर कंप्लीट होता है और आपका एकदम से ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है, 140-90 से ऊपर आने लग जाता है। अचानक से आप देखते हो कि आपकी पूरी बॉडी में स्वेलिंग आ गई है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है, इसको आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए बिकॉज ये एक इंपॉर्टेंट स्टेप होता है, या कहीं ना कहीं आपको प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन की शिकायत है। इस टाइम आपको अपने डॉक्टर से परामर्श करना चाहिए और उनसे हेल्प लेनी चाहिए कि कैसे हम अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें। अब ये प्रेगनेंसी इंड्यूस्ड हाइपरटेंशन अगर सिर्फ आपको ब्लड प्रेशर ही आपका हाई है, लेकिन अगर आपका ब्लड प्रेशर हाई है साथ में आपका यूरिन में प्रोटीन्स आ जाता है, तो इसका मतलब है आप और भी ज्यादा हाई ब्लड प्रेशर की तरफ बढ़ रहे हो और आप कहीं ना कहीं प्री एक्लेम्पसिया के शिकार हो रहे हो। ये इग्नोर करने वाली कंडीशन नहीं है, ये ज्यादा ध्यान देने वाली जरूरत है। आपके डॉक्टर आपको उचित मेडिसिन देंगे और आपको आराम करने की भी सलाह देते हैं तथा साथ में आपके कुछ इंपॉर्टेंट ब्लड टेस्ट कराएंगे जिससे कि आप जानलेवा एक्लेम्पसिया से बच सको। Thank you very much.